हलो फ्रेंज तमारू स्वागत्चे मारा कीचेनमा आजे आपने बनावीशू दूदी एक एव शाक भाजी छे के जैनू नाम लई एतो बद्धानाज मोटा बगड़े तो आजे दूदीनू एक्टम नवीज रिते शाक बनावीशू ए शाक नाना थी लईने मोटा बद्धान एक खुबच भावसे चालो बनावीशू तो एक पेन में में गेस उपर राखी बे चमची जेतलू ओयल नाखी अने त्रोन मोट्टी साइज नी ओन्यन लई अने आवी रफली चोप करी अने उमेरी दैसू अने एने मीडियम फ्लैम उपर आरीते सातली लेवानी छे हवे आ तो गोल्डन ब्राउन नथी करवानू पन थोड़ी ड्रांस्परन थाई तिया सुथी आपड़े एने सातली लेशू तो ए थोड़ू ड्रांस्परन थाई एटले आपड़े एमा तो में या त्रोन मोटी साइज ना टमेटा पनली धिला छे अने एने पन में रफली चोप क अने ये पन आपणिए उमीरी देईसु अने सारी दिते लिते मिक्स करी और तीमा फ्लेम उपर आपड़े तवा देऊ दसक मिनिट ज्यू थसे ये अटले बदधिच भसत्तूने सारी दिते मिक्स करता जे और आरे आपड़े ग्यास में बंत करी देईसु तो एट बीजी तयारी करी लए, तो अईयामे 180 portfolios ઈર્યે પાની છે એ તમે જ્યુજ તરીકે પી પણ શકો છો અને અથવા Beyond તદે જાક બનાઓ તો ઉપરથી હ્ય એને उमेरवानू थाए तो तमे आ पाणी पन एड करी शको तो आ पाणी ने आपड़े फ्हेंकवानू नथी याने आपड़े अत्यारे साइड पर राखी शू अने आगलनी प्रोसेस खरी ये तो अवे आ छीन मा आपड़े बंसाला करी लईए तो मित्रो तमने खबर पड़ी छे क्या आजे आपड़े सू बनावाना ची ये जेने खबाव पड़ी गेवे एक कमेन करी ने जरूरती बताव जू एमा त्रोन चम्ची जेटलू अपड़े चणा नो लोटव मेरी सू अर्थी चम्ची हल्दर पावडर और ये चम्ची जेटलू धाना चीरू पावडर अवे एक चमची एमा लाल मर्चु पावडर और एक चप्टी जितली हिंगु मेरी स्वाध प्रमाणे अपड़े एमा मिठु मेरी दैसु अड़ी चमची अपड़े एमा गरम मसालो मेरी दिवान अने हवे चप्टी जितली अजमाने चोड़ी ने अभे लिला मर्चَ एथले के एक मर्चु जीन कापी ने में अभे अटदो कप जितली लिला जाणा अभे अने आरी 30 सारी रीते मिक्स करी लाईसु अहीं जो जरूर पड़े तो आपने दुदिनुचे पाणी हतु एपन उमेरी शक्के अने जो तमने टिलू लागे तो एमा थोड़ो चणानो लोट तमे उमेरी शको चो तो आर इतनी आपणी गोड़ियो तैयार थवी जुईये तो तैयार चे अब मैं यहां पैले थीज गरम करेलू तेल मुकी दिधुदू तेल का अपणी गरम थई कयो चे तो आर इतनी नाना नाना गोटा जीवी साइज ना अपणे लुआ करी अने तड़े लाई सू तो एक बेच अपणे तड़ाईने रेडे थेई के चे अने काढे लेशू, आज रीती आपणे बीजी ब्याच ने पन तड़ी लिवानी छे, तो मित रोजो तमे आ रीते दुतिनु शाक्ण नो बनाविवे तो चोक कस बनाव जू, बत्ताने खोबच भाव से, तो बीजी ब्याच पन तड़ाईने रेडी थाई गे छे, एने पन आपणे उता मिक्सर जार्मा लाइ लेशू, एपन ठंड थाई गयू छे, तो बद्धूस मिक्सर जार्मा लाई, अने ये एने करे प्यूरी, तयार करी लिवानी छे, तो आपड़ी प्यूरी, तयार थाई गे छे, तो हовे ले माँ आपड़े ये वगार करी लई, तो एज पेन मा आपड़े बेथी त्रण चमची मोटी तेल उमेरी शु अने एमा गरम था एटले अड़दी चमची जेटलू जीरू एक तमाल पत्र अने एक तजनो टुकडो अने त्रण लविंग उमेरी अने एनने थवा दैशु आपड़े एमा कसूरी मेथी आरेते आज़्थी मसळी अने एड करी दिवानी चे आना थी खुबत सारोयो टेस्ट आउसे शाकमा હવે 8 ચમ્ચે જેટલી હળદરું મેર દીવાની 5 ચમ્ચે જેટલી હંગું મેરી બદુસારી રીતે મીક્સ કરી અર્દી જમ્ચી કાસમીરી લાલ મર્ચુ મે મુએરીલું છે અને જરૂર પરસે એતો આગર્થી આપણે થોડું વધાર ઉમેરી લીસું બદુસાર રીતે મીક્સ થાય એત્લે હવે આપણે તયાર કરેલી પ્યોરી ઉમેરી દેશું તો હવે આપણે જે મીક્સર જારતો એમ્મા પણ થુડુ પાણી ઉમેરી અને એ પણ યાડ કરી દીવાન તો ખુબજ એઓ સરસ સ્વાદમા પણ અને કલરમા પણ સરસ લાગેઓ પ્યોરી આપણી તયાર થેગી છે હવે આપણેમા સ્વાદ પ્રમાણે થોડુ મીઠુ મેરી દીવાન અને તયાર કરેલા જે બોલ છે એ આપણે મેરી દુદીન તો મીઠ્રો આરીતે જો તમે નશાક બનાવી ઉતો એકવાર જોકસ્થી બનાવી લેજો તો થોડી બાર આપણે આરીતે ગેસ પર્થવા દઈશુ તો તયાર થઈગીં છે ગેસને બંદ કરી ઉપર થી લીલા ધાણા થી ગાર્ણીશુન કરીસુ અને સવ કરવા માટે આપણે સાથે કેરી અને ઓણ્યાનનું કચુંબર પણ તયાર સાક આપણુ ઠંડુ થાય ત્યાં સૂથિમાં આપણે એને પણ તયાર કરી લઈએ તો કેરી ના કટકા તયાર છે સાથે બર્તમે જો નટ ટરાય કરુએ તો ચોક કસ્થી બનાં જો એક પાઓલમાં આપડે હોએ કેરી ના કટકા લઈ લઈસુ સા છાસ ને પાપડ આને સાથેજ આપણે બનાવીલું દુતિનું શાક સવ કરીશું તો જો થંડી થંડી છાસ સાથેજ બો તો આવી જ નવી નવી રેસીપી જોવા માટે બેલ આકરને પ્રેસ કરજ જો જેણાલ માં જો નવા આભ્યાઓ એતો ન્સ જાાએ નો હાંજાયા ન્સ ઒ાકર નાહં જાાચાયાંનંંત ન૦ાન્ાયાને નહ૨ાળેંાને નેવાાાા ન્ા